अस्सलामुअलैकुम। आज हमारे किचन में क्या बनेगा? देखते हैं आज हम क्या बनाएँगे। अमृतसरी छोले हैं जिनको पिंडी छोले भी बोलते हैं। एक कपड़े में हमने एक चम्मच चाय की पत्ती को बाँध लिया है और हमने दो कप छोले रात में भिगो दिए थे। इनमें हम ये पत्ती डालकर, एक चम्मच नमक की डालकर और एक चम्मच तेल की डालकर इनको उबलने के लिए रख देंगे। एक सीटी लगने पर 20 मिनट के लिए धीमी आँच पर हम इनको पकाएँगे और इनका खुद ही भाप निकलने देंगे, ये गल जाएँगे। एक मसाला तैयार करते हैं, एक पैन हम गरम कर लेंगे। एक चम्मच साबुत धनिया, ये मेरे पास कुटा हुआ है, डाल देंगे। आधा चम्मच ज़ीरा है, वो डाल देंगे। एक बड़ी इलायची है, थोड़े से जावित्री के फूल हैं और एक दालचीनी का टुकड़ा है, वो डालेंगे। दो छोटी इलायची हैं, आधा चम्मच काली मिर्च है। इनको डालकर हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ये थोड़ा सा जब भुन जाएँगे तो फिर हम उसमें और मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा सा भुनने के बाद उसमें हम अनार का दाना एक एक चम्मच डालेंगे। अगर आप, आपके पास साबुत है वो भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच कसूरी मेथी हम डाल देंगे और इनको फिर से हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और जब इनसे महक आने लगेगी तब हम गैस बंद कर देंगे और इनको ठंडा करके हम पीस लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दिया करिए। Thank you. एक कुकर में हम एक चम्मच तेल गरम करेंगे, तीन चार लाल मिर्च डालेंगे साबुत वाली, आधा चम्मच ज़ीरे की डालेंगे और आधा चम्मच अजवाइन की डाल देंगे। अजवाइन से बहुत अच्छे हज़म होते हैं ये। और दो तेज पत्ते हमने डाले हैं, एक बड़ी इलायची डाल देंगे और आधा चम्मच से थोड़ा कम हमने हींग डाला है और एक चम्मच चॉप्ड गार्लिक है, वो डाल देंगे और इनको हम थोड़ा सा भून लेंगे और एक दो चम्मच हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, वो भी हम भून लेंगे। भूनने के बाद उसमें हमने एक प्याज और एक टमाटर का पेस्ट बनाया था, वो भी हम डाल देंगे और उसको थोड़ा सा हम भून लेंगे। एक चम्मच नमक की डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच से भी कम ही हम हल्दी डालेंगे और एक चम्मच हमने कश्मीरी मिर्च ली है, इनसे कलर बहुत अच्छा आएगा। और जो हमने मसाला पीसा था वो हम आधा डाल देंगे, आधा हम बाद में डालेंगे और मसाला भून लेंगे अच्छे से। थोड़ा सा पानी डालकर थोड़े छोले हम डालेंगे और इनको एक कड़छी की सहायता से थोड़ा थोड़ा इनको दरदरा सा कर लेंगे। और जो मसाला बचा था वो भी हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद एक चम्मच अमचूर पाउडर की डालेंगे, ये खट्टा करेगा छोलों को। और हम सारे जो छोले उबाले थे वो डाल देंगे और इनको थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने के बाद जितना आपको पानी डालना है वो डाल दें और इसको कुकर को बंद करके आपने सिम पे 20 मिनट के लिए पकाना है। एक सीटी पहले लगा लें और सिम पे फिर इसको पकाएँ। उसके बाद हम तड़का तैयार करते हैं। दो चम्मच हम देसी घी लेंगे, उसमें आधा चम्मच ज़ीरा डालेंगे, आधा चम्मच हमने अजवाइन डाली है और दो तीन हरी मिर्च काट कर डाली है। थोड़ा सा हम उसमें हींग डालेंगे और इसको हम तड़का लगाएँगे। देखिए हमारे छोले कितने ज़बरदस्त तैयार हुए हैं, ये बहुत मज़ेदार बनते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने अनुभव बताइएगा। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank.